अकासानन्द लगातार राजस्थान में मार्च कर रहे हैं उनकी यात्रा में बहुत भीर जूट रही है और ऐसा लग रहा है जैसे इस बार राजस्थान में बगैर गटबंधन कॉंग्रेस के लिए मुश्किल होगी जितना जादा बीएसपी का परफॉर्मिस बहतर होगा बी बगैर बीएसपी गटबंधन के चुनाओ जिए सकते हैं जिए सकती है कॉंग्रेस उस पर कहलो की पर्तिर्या वो ही बताऊंगा लेकिन उससे पहले गारियों का ये काफिला देखिए आज मत परदेश में खडगे गएं जो कॉंग्रेस के अध्यक्ष है मैं फिर कह रहा हू कॉंग्रेस में अगर जान आई है तो वो खडगे की वज़े से इसी तरह के हालात कभी इंदरा गांधी के समय में कॉंग्रेस की हो गई थी तब बाबु जगजीवर राम को कॉंग्रेस का जिम्मा दे दिया गया था उन्होंने फिर से कॉंग्रेस को जिंदा किया लेकिन व खरगे खरगे साहब 80 साल के हो चुके हैं लेकिन पार्टी को कंट्रोल कर रहे हैं गटबंधन बना रहे हैं और सबसे बड़ी बात है जो कॉंग्रेस के सवन लोबी है जो इंटर्नल फाइड चलती थी उनको भी उन्होंने काबू किया है और उसका नतीजा है कि एक काफिला द होगी क्या ओवी सी का बीजेपी से महभंग हो रहा है मैं फिर कह रहा हूं हिंदू के नाम पर ओवी सी सी स्टी ने बोट किया था लेकिन जब संब्यधानिक अधिकारों का हानन हो रहा है कंपनियां बेचे जा रही है नौकरी नहीं मिल रहे और जातिवाद अपने शवाब पर है उनके बच्चों के कॉलेज इन्वर्सिटी में दाखिले नहीं मिल रहे हैं यही हालत हुई थी यूपीए टू में कॉंगरेस की जब अरजुन सिंग बेनी बर्मा लालुयादव राम बिलास पासपाने से निताओं को बाहर कर दिया गया था और कपिल सिबल जैसे जै पिजेपी ने ओभी पहली बार तो विकास के नाव पर दूसरी बार धर्म रक्षा के नाव पर बोट दिया अब तिसरी बार सवाल है कि क्या सवर्नों के तुष्टी करन से ओभी सी उप गया है ऐसी तो बोट नहीं देने जा रहा है सिडूल ट्राइब भी बहुत नाराज ह रहे हैं रही बात वोट वी सी का पचास परसंट बोटर भी हटा जो होता हुआ दिख रहा है क्योंकि नितीज कुमार हो या खिलेश यादव हो या लालू यादव हो यह सब बड़े ओभी सी चेहरे हैं स्टालिन के परती ओभी सी का भरोसा बरहा है और वो सब लोग इंडि की रेलियों में भीर जूट रही है बीना गट बंदन तो कुछ नहीं होगा वहीं आज एक अख़वार दैनिक जागरन है सबसे बड़ा जुट्था अख़वार कहा जाता है डैनिक जागरन ने खबर चाब दी सुबह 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 सर्जिकल स्ट्राइक के मैं फिर कह रहा तो वो टीवी और अख़वार है बिल्कुल मत देखें लोग जूट ही नहीं फैलाते हैं सुचिए भारत की सेना का पुरी दुनिया में सम्मान है भारत की जो सांती सेना होती है उसको पुरी दुनिया में जब कहीं किसी भी तरह के महौल खराब होता है तो सबसे पहली प्र सेना है लेकिन टीवी अख़वार में बैठे लोगों को सोचिए कि भारतिये सेना को भी बदनाम किया जा रहा है जूट मुट की ख़वर कहीं गए कि पाकिस्तान पर सर्जीकल स्ट्राइक हुआ है सचाई है कि दो आतनकबादियों को मार गिराय गया है सेना ने सीमा पार न सान मजदूर दलित पिछरे आदिवासी गरीबों के बच्चे हैं और भारत की सेना दुनिया के सबसे मजबूत और सबसे शालीन और मेहनत ताकतवर मानी जाती है लेकिन जूट फैला दियागा फरजी स्ट्राइकियों की चुनाओं में किसी को फायदा पहुंचाना है अब सोचिये कि जूट से इसका इंपैक्ट क्या होता है पूरी दुनिया में एक निगेटिव छवी बनती है क्या भारत की सेना अतिकर्मन कर रही है जबकि सच्चाई है कि भारत ने कभी भी किसी पर हमला नहीं किया है हां हमले का मोजोर्त मोटोर जवाब दिया है करारा खैर सेना नहीं उसको नकार दिया है वो भी सबसे बड़ी खबर है और पुतीन जो है वो विदेश नहीं गए ब्रिक्स देशों की बैठक हो रही है आइसीस इंटरनेशनल कोर्ट जो है उसने पुतीन के खिलाफ उकरेन इसको लेकर गिरफतारी का वरंट जारी कर चुका है न आइसीसी के तहट साथ अफरीका भी आता है तो यह भी खबर है सबसे लेकिन उससे भी सबसे भयानक खबर सोचिए मैं आज एसिया कप के लिए कि टीम इंडिया के स्कुएर देख रहा था तो मुझे बहुत हैरानी हुई जो दामाद हैं किनके जो दामाद हैं हीरो है वो दामाद है केल राहुल उनका चैन तो हो गया है लेकिन टीम एसिया टीम इंडिया में सोचिए टीम इंडिया में जो एसिया के लिए एसिया कप के लिए जो टीम इंडिया के जो घोशना हुई है आपको जानकर ताज्यूब होगा कि केल राहुल को बुला लिया गया है लेक शर्मा आप सब जानते होंगे इनको सुब्मन गील बिराट कोली स्रेस एयर केल राहुल सुरिकान्त यादव तीलक बर्मा इसान किशन हार्दिक पंड्या रविंद्र जडेजा अक्सर पतेल सरदुल ठाकोर जस्परीद भुमरा मुहमद शमी मुहमद सिराज कुल्दीप सिंग ने शांदार परफॉर्म किया मैं फिर कह रहा हूं अगर आप इस देश में किसान कम्मुनिटी से हैं तो आपको दुगनी नहीं तिगनी मेहनत करनी पर यह हो सकते आपको गुम्नामी में धकेल दिया जाए जैसे बीनोत कामली के साथ हुआ सुचे सुर्कुमार यादव को 10 साल जो उनका टॉप का पिक आवर था कैरियर का जो 20 साल से लेकर 30 साल की उमर होती है वो सबसे पिक आवर होता है उसमें उनको बहार रखा गया और 30 साल की उमर में भी वो शांदार परदरसन कर रहे हैं कि रिंकु सिंग के साथ भी कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा है केल रहों जिनकी फिटनेस को लेकर सवाल उठते रहे हैं लेकि उनको टीम में है यह सब वो चीजे हैं जिस पर आप डिसकस नहीं कर सकते हैं क्योंकि आपको पास ना टीबी है ना अखवार है समय निकाले और इन मेडिया में है जुडिशियरी में है बीरोकरिसी में कॉलेज इनवर्सिटी में है जहां पैसा है पावर है पॉलिटिक्स है वहीं जाती बाद है शांदार परफॉर्म किया है रिंकु सिंग ने अपने डेब्यू मैच में आरलेंड के खिलाप लेकि उनको एसीया कब के इंटी दवाएं निसर्दस्ता को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़बर को शेर करें लाइक करें कमेंट जरूर करें